नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती sanskriti pcs प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, बिहार स्पेशल के इस अपना बिहार कार्यक्रम में हमने विभिन्न मुद्दों की चर्चा की है। बिहार से संबंधित तमाम विषयों को हमने पढ़ा है। आप जानते हैं कि इसकी शुरुआत मैंने ज्योग्राफी से किया था, फिर हम हिस्ट्री पढ़े। हिस्ट्री में हमने एंशिएंट, मिडाइवल, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ा, हमने आर्ट एंड कल्चर पढ़ा, हमने पॉलिटी पूरे पढ़ा, उसके बाद जो है हम इकोनॉमी पूरा पढ़ते चले आए, एग्रीकल्चर को भी हमने देखा, विभिन्न योजनाएं भी अगर अभी जो बिहार सरकार के, भारत सरकार के हैं, तमाम चीज़ें मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। अब आखिरी लेक्चर ये है, जैसा कि आप लोग लगातार कह भी रहे थे कि सर Bihar budget के विषय में बस पढ़ा दीजिए ताकि वहां से प्रश्न रहता है। मैं भी जानता था कि यहाँ से प्रश्न रहता है और लास्ट मोमेंट पे इसको पढ़ा जाए, चूंकि यहाँ से जो प्रश्न रहेगा सीधा सीधा आंकड़ा आपसे पूछा जाएगा, डेटा उठा करके सीधा प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन में आपके सम्मुख रख दिया जाएगा। तो यहाँ से इस लेक्चर के साथ ही ये प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। ये बिहार स्पेशल का जो अपना बिहार प्रोग्राम है यहीं पर खत्म होने वाला है, ठीक है। तो आखिरी ये जो Bihar budget की हम चर्चा करने वाले हैं, इसमें ढेर सारा डेटा आपको नजर में आने वाला है। तो चूंकि समझाने बताने के लिए बहुत सारी चीजें नहीं रहेगा, डेटा है जो चीजें मैं आपको बताता चलूंगा, आप उसको नोट कीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कुछ डेटा महत्वपूर्ण होगा उसको देखते चलिएगा, चूंकि यहीं से प्रश्न आएंगे। चलिए यहाँ, यहाँ से देखते हैं। यहाँ पर बिहार राज्य के बजट के आकार की जब बात करेंगे तो तुलनात्मक दृष्टिकोण से हम देखने की कोशिश करेंगे और वर्ष के आधार पर तुलना करेंगे। वर्ष के आधार पर तुलना कहने का तात्पर्य यहाँ पर हो जाएगा कि हम बजट आकार जो है यहाँ पर जो वर्ष आपका यहाँ पर 2023 और 24 और उसके बाद यहाँ पर जो है, अ, 2024-25 इस दोनों के मध्य जो है तुलनात्मक दृष्टिकोण से देखेंगे और देखेंगे कि क्या ये कितना आकार बढ़ रहा है या घट रहा है बिहार के बजट का। तो देखिए 2023-24 में अगर करोड़ रुपए के आधार पर देखेंगे तो आपको दिखेगा यहाँ पर कि दो लाख इकसठ हजार आठ सौ पचासी दशमलव चार जीरो करोड़ रुपया था, है ना, बिहार के बजट का आकार 2023-24 में। यह वर्ष 2024-25 में बढ़ गया है और बढ़कर के यह दो लाख अठहत्तर हजार सात सौ पच्चीस दशमलव सात दो करोड़ रुपया हो गया है। यानी कि हम एक बात तो समझ गए हैं, बिहार के बजट का आकार जो है वर्ष दर वर्ष जो अब बढ़ता जा रहा है, यानी कि वहां पर निश्चित तौर पे अर्थव्यवस्था के लिहाज से यह बेहतर है, इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो रहा है, निवेश आ रहा है, तभी तो बजट का आकार भी बढ़ रहा है। वित्तीय वर्ष 2024-25 में वार्षिक स्कीम का कुल बजट अनुमान जो है वह एक लाख करोड़ रुपया है, जो वित्तीय वर्ष 2023-24 के बजट अनुमान के ही बराबर रखा गया है।
वित्तीय वर्ष 2024-25 में कुल पूंजीगत व्यय की अगर हम चर्चा करेंगे तो पूंजीगत व्यय का आंकड़ा यहाँ पर दिया गया है तिरपन हजार अड़तालीस दशमलव सात दो करोड़ रुपया अनुमानित किया गया है, जो कि कुल व्यय का यदि प्रतिशत के हिसाब से निकालें तो आप देखेंगे कि उन्नीस दशमलव जीरो तीन प्रतिशत होने वाला है। इसमें कुछ बातें हैं जिसको देखिए। पूंजीगत परिव्यय की सबसे पहले चर्चा करते हैं। वर्ष 2024-25 में यह जो है उनतीस हजार चार सौ पंद्रह दशमलव नौ एक करोड़ रुपए का पूंजीगत परिव्यय अनुमानित किया गया है। आप जानते हैं ये अनुमान में होता है, जिसमें सामान्य सेवाओं में कहा गया, ये आपको बांट करके दिखा दे रहा हूं कि सामान्य सेवा में कितना जाएगा, सामाजिक सेवा में कितना जाएगा, आर्थिक सेवा में कितना रुपया प्रस्तावित किया गया है। सामान्य सेवा में देखेंगे तो आपसे ये पूछा जाएगा कि पूंजीगत व्यय वर्ष 2024-25 में इतने करोड़ रुपया का पूंजीगत परिव्यय अनुमान है, यह बताएं कि किन-किन सेवाओं में किन-किन मदों में कितना रुपया जाएगा, और थोड़ा सा डेटा आगे पीछे कर देगा या मिलान करने दे सकता है। तो एग्जैक्ट डेटा याद रखिएगा, बिहार में एकदम डिट्टो पूछ लेता है, एकदम दशमलव के तीन अंक बाद तक पूछ ले लेता है, ठीक है। सामान्य सेवाओं में चार हजार सात सौ इकतीस दशमलव चार दो करोड़ रुपया, ऐसा ही याद रखिएगा। ये जो पॉइंट फोर टू करोड़ है ना, ये भी आपको ध्यान रखना है। सामाजिक सेवाओं में छह हजार सतहत्तर दशमलव जीरो पांच करोड़ रुपया, तो ये जीरो पांच भी याद रखना है। आर्थिक सेवाओं में अठारह हजार छह सौ सात दशमलव चार चार करोड़ रुपये का राशि प्रस्तावित है। ये इंपॉर्टेंट डेटा है, इसको ध्यान रखते चलिएगा। ऋण अदायगी में जरा बात करते हैं तो वर्ष 2024-25 में बाईस हजार तीन सौ बानवे दशमलव सात दो करोड़ रुपये की राशि जो है, ये इतने राशि वापस की जानी है। पर क्या लिखा हुआ है, ऋण अदायगियां देना है, चुकाना है, है ना। जिसमें कहां कहां देखिए, यहां पर कहा गया है एक हजार सात सौ सत्तर दशमलव सात दो करोड़ रुपया की राशि है जो है वह केंद्र सरकार के ऋण की है, यानी कि केंद्र सरकार को ये लौटाना है, ठीक है। इसके अलावा बीस हजार छह सौ इक्कीस दशमलव नौ नौ करोड़ रुपए की राशि जो है पूर्व में लिए गए आंतरिक ऋण जो है तो उससे संबंधित है, यह भी लौटाने की राशि है। ऋण एवं पेशगियां की अगर बात करेंगे, वर्ष 2024-25 में राज्य सरकार द्वारा एक हजार दो सौ चालीस दशमलव जीरो नौ करोड़ रुपए का ऋण दिया जाना प्रस्तावित है। अब ये ऋण दिया जाना है तो किन-किन क्षेत्रों में ऋण दिया जाएगा, इसको देखिए। सरकार जो विभिन्न तरह के सामाजिक काम करती है उसके लिए ऋण देती है, जैसे कि मान लेते हैं कि लघु उद्योग के लिए, एमएसएमई सेक्टर के लिए, परिवहन सेवा के लिए देती है, सरकारी कर्मचारियों पर खर्च करती है। आजकल बिहार में देखेंगे तो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड दिया जा रहा है। तो इन सब चीजों के लिए, बिजली में ये सारी चीजें जैसे देखेंगे यहाँ पर Bihar student credit card scheme के लिए जो है 700 करोड़ रुपये जो है उसकी बात की गई है। लघु ग्राम एवं लघु उद्योगों के लिए तीन सौ छियानवे दशमलव जीरो पांच करोड़ रुपये, ये आपसे ऐसा ही पूछ लिया जाएगा कि किस मद में कितने करोड़ रुपया देने की बात की गई है। तो डेटा वैसा ही याद रखना है, डेटा का ही बजट में पूरा खेल है बिहार में, और कुछ नहीं बजट में बहुत ज्यादा पूछता है, इतना ही डेटा पूछता है बस, ठीक है।
बिजली 102 परियोजना के कंपनियों को कर्ज के लिए जो है पचासी दशमलव जीरो तीन करोड़ रुपया, परिवहन सेवाओं हेतु 20 करोड़ रुपया, सरकारी कर्मचारियों के लिए उनतालीस करोड़ रुपया जो है वह दिया जाना है। ऋण की उगाही की बात पर आप आते हैं। वित्तीय वर्ष 2024-25 में इक्यावन हजार छह सौ अट्ठासी दशमलव एक चार करोड़ रुपये का ऋण जो है लिया जाना प्रस्तावित है। अब राज्य सरकार के आंतरिक ऋण में देखेंगे कहां कहां से कहां कहां से व्यवस्था की जाएगी, इसको समझिए। भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि केंद्रीय बैंक की चर्चा की गई है, कौन सा है केंद्रीय? आरबीआई। तो आरबीआई के माध्यम से बाजार ऋण वह देखेंगे तो एक करोड़ तीन लाख पैंतालीस हजार आठ सौ अट्ठासी दशमलव एक चार करोड़ रुपया होगा। नाबार्ड से जो व्यवस्था की जाएगी वह है सत्ताईस सौ करोड़ रुपया। राष्ट्रीय आवासीय बैंक से जो है वह तीन सौ करोड़ और भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक से तीन सौ करोड़ रुपये। बाहर की जो एजेंसियां हैं, बाह्य एजेंसियां मतलब हो गया कि जैसे केंद्र सरकार इसमें मध्यस्थता का काम करती है, राज्य बाह्य एजेंसियां से भी लेती है, जैसे कि एशियन विकास बैंक से ले लिया, वर्ल्ड बैंक से ले लिया, है ना। तो यहां से अगर देखेंगे तो तकरीबन आपको दिखेगा कि 2500 करोड़ रुपये जो है बिहार सरकार जुटाने वाली है। अब जरा पंद्रहवें वित्त आयोग की चर्चा करते हैं। पंद्रहवें वित्त आयोग में देखेंगे तो इसकी अनुशंसा में वित्तीय वर्ष 2024-25 हेतु निर्धारित नौ हजार एक सौ इक्कीस दशमलव दो जीरो करोड़ रुपए के अंतर्गत, यहां पर आप समझिए इस चीजों को, ये चीजें डायरेक्ट पूछा जाएगा। पंद्रहवां वित्त आयोग महत्वपूर्ण है, फाइव स्टार इस टॉपिक पर लगाइए और यहां इसको नोट करके रख लीजिए, यहां, यहां से डेटा ज्यादा चांसेस है कि प्रॉब्लम्स में पूछ लिया जाए। राज्य आपदा रिस्पॉन्स कोर्स जो है एसडीआरएफ मद में जो है एक हजार छह सौ उनतालीस करोड़ रुपया, पंचायती राज स्थानीय निकायों के लिए जो है चार हजार एक सौ चौदह करोड़ रुपया, नगर निकायों के लिए दो हजार एक सौ उन्नीस करोड़ रुपया, स्वास्थ्य प्रक्षेत्रों के लिए कह दिया गया है एक हजार दो सौ उनचास दशमलव दो जीरो करोड़ रुपया जो है प्रस्तावित है। पंद्रहवां वित्त आयोग के अनुसार ये आपके जुबान पे होना चाहिए ये डेटा, ठीक है। इसके अलावा छठे राज्य वित्त आयोग की अगर चर्चा करेंगे तो इसके अनुशंसा के आलोक में देखेंगे वित्तीय वर्ष 2024-25 में स्थानीय निकायों को कितना दिया गया, छह हजार छह सौ उनतालीस करोड़ रुपए का अनुदान प्रस्तावित किया गया है, ठीक है। इसमें अलग-अलग देखेंगे तो तीन हजार सात सौ छह करोड़ रुपया जो है डिवैल्यूएशन यानी कि विनिवेश जो करते हैं उसके आधार पर तथा दो हजार छह सौ तैंतीस करोड़ रुपया जो है अनुदान के रूप में प्रस्तावित है। ये पंचायती राज संस्थाओं को लेकर के बात करेंगे तो चार हजार एक सौ बीस दशमलव तीन पांच करोड़ रुपया और शहरी स्थानीय निकायों को दो हजार पांच सौ अठारह दशमलव छह पांच करोड़ रुपया ये प्रस्तावित है छठवें राज्य वित्त आयोग के द्वारा। ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। अब केंद्र सरकार से प्राप्ति की बात करते हैं, बिहार को क्या कितना मिलने वाला है। वर्ष 2024-25 में बजट अनुमान की अगर चर्चा करेंगे, यहां पर यह दिखेगा एक लाख तेरह हजार ग्यारह दशमलव नौ दो करोड़ रुपए अनुमानित की गई है। वित्तीय वर्ष 2024-25 में राज्य को केंद्र सरकार से सहायक अनुदान के रूप में यहां पर बावन हजार एक सौ साठ दशमलव छह दो करोड़ रुपए प्राप्त होने का अनुमान है और वर्ष 2024-25 में अनुमानित बावन हजार एक सौ साठ दशमलव छह दो करोड़ रुपया का मदवार राशि निम्नलिखित है। क्या क्या राशि किस फंड में आएगा इसको देख लीजिए, है ना। ये इस तरह से डेटा आपके पास होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। केंद्रीय प्रायोजित स्कीम, केंद्र की जो प्रायोजित स्कीम होगी, राशि जितने भी बताई गई है वो करोड़ में है। इसमें कहा गया है कि ये तैतालीस हजार उन्नीस दशमलव आठ दो करोड़ रुपया होगा। इसके अलावा पंद्रहवें वित्त आयोग में, पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा यहाँ पर देखेंगे तो नौ हजार एक सौ इक्कीस दशमलव दो जीरो करोड़, और इसमें भी पंद्रहवें वित्त आयोग के द्वारा जो मैंने पहले भी आपको बताया है कि राज्य आपदा राहत कोष में एक हजार छह सौ उनतालीस करोड़, ग्रामीण स्वास्थ्य निकायों के अनुदान देखेंगे तो 4114 करोड़, इसके अलावा शहरी स्थानीय निकायों के अनुदान में देखेंगे 2119 करोड़, इसके अलावा स्वास्थ्य प्रक्षेत्र को अनुदान देखेंगे। ये डेटा ऐसे ही जैसे मुझे याद है ना, आपको भी याद होना चाहिए, ये आपको पूछा जाएगा। यहाँ पर इसके बाद देखिएगा केंद्रीय प्रायोजित स्कीम और केंद्रीय क्षेत्र स्कीम की बात करेंगे तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। प्रायोजित स्कीम के तहत यहाँ पर दिया गया है तैंतालीस हजार उन्नीस दशमलव आठ दो करोड़ और केंद्रीय क्षेत्र स्कीम के तहत जो है वह उन्नीस दशमलव छह जीरो करोड़ है। कुल राशि देखेंगे तो यहाँ पर बावन हजार एक सौ नब्बे दशमलव छह दो यहाँ पर देखने को मिलेगा। और वित्तीय वर्ष 2024-25 में केंद्रीय प्रक्षेत्र स्कीम के लिए उन्नीस दशमलव छह तीन करोड़ रुपये व्यय का प्रावधान है, जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। केंद्रीय क्षेत्र स्कीम जो है उन्नीस दशमलव छह तीन करोड़ रुपया के करीब जो है मिलेगा वहां पर। अब सर्वाधिक खर्च कहाँ कहाँ, जरा इसको देखिए। राज्य सरकार द्वारा वर्ष 2024-25 में जो बातें की गई है खर्च को लेकर के, उसमें शिक्षा सबसे महत्वपूर्ण है। और ये अच्छा है या बुरा है? ये अच्छा है, शिक्षा पे खर्च होना ठीक है। शिक्षा पर बावन हजार छह सौ उनतालीस दशमलव जीरो तीन करोड़ रुपया जो है वह व्यय करने की बात की गई है। गृह विभाग को सोलह हजार तीन सौ तेईस दशमलव आठ तीन करोड़ रुपया, राज्य के शहरी एवं ग्रामीण सड़कों पर ग्रामीण कार्य विभाग तथा पशु निर्माण विभाग, दो विभाग का नाम ध्यान रखिएगा, ग्रामीण कार्य विभाग, पथ निर्माण विभाग का पंद्रह हजार दो सौ पैंतीस दशमलव ग्यारह ग्यारह करोड़ रुपया। स्वास्थ्य पे भी खर्च करना अच्छा है, है ना। शिक्षा, स्वास्थ्य, ये सब इंफ्रास्ट्रक्चर पे अगर खर्च होता है या शिक्षा स्वास्थ्य पर सामाजिक चीजों पे खर्च होता है तो अच्छा है। चौदह हजार नौ सौ बत्तीस दशमलव जीरो नौ करोड़ रुपया। ग्रामीण विकास पर चौदह हजार दो सौ छियानवे दशमलव सात एक करोड़ रुपये का व्यय अनुमानित है। और ऊर्जा विभाग के अंतर्गत जो है ग्यारह हजार चार सौ बाईस दशमलव छह आठ करोड़ रुपया। क्योंकि जो एनर्जी सेक्टर है बिहार में, इसमें जो है लगातार वृद्धि देखी जा रही है, इसलिए राशि जो है यहाँ पर बढ़ता हुआ भी आपको नजर आया है। अब यहाँ पर एक चीज देखिए, ये ग्राफ जो है इस पे नजर डालिएगा। वित्तीय वर्ष 2023-24 के पुनरीक्षित अनुमान तथा अगले वित्तीय वर्ष 2024-25 के बजट अनुमान का संक्षेप में ये आपको बता दिया गया है। ये ज्यादा जरूरत नहीं है आपको, करोड़ रुपया में ये दोनों आंकड़ा दिया गया है। ये जो 2023-24 का बजट पुनरीक्षित प्राकलन है, इससे ज्यादा जरूरी आपके लिए है। 2024-25।
25 का बजट प्राकलन, है ना, यहाँ से ज्यादा प्रश्न बनेंगे। अब यहाँ पर विवरण दिया गया है कि कहां कहां से ये चीजें क्या क्या है और इसके हिसाब से यहाँ पर आपको आंकड़ा दिया गया। अब देखिए, कुल राजस्व की प्राप्ति की बात की गई है, कहां से पैसा आएगा, है ना, राजस्व प्राप्ति कहां से क्या होगा। तो ये चीज में कहा गया है 2024-25 का बजट जो है उसमें इतना आंकड़ा जो है राजस्व प्राप्ति से होने वाला है। राज्य सरकार के राजस्व की बात करेंगे तो ये आंकड़ा ये रहा, और संघीय करों में राजस्व का हिस्सा देखेंगे तो यह भी बता दिया गया है। और केंद्र से सहायता प्राप्त जो अनुदान होगा, अनुदान ध्यान देना है शब्द पे, ये सब चूंकि आप इकोनॉमी में ये सारी चीजें पढ़ चुके हैं तो मैं पूरा बजट अनुदान क्या होता है, विनिवेश क्या होता है, ये सब चीजें राजस्व प्राप्ति, राजस्व व्यय क्या है, ये सब मैं नहीं पढ़ाने जा रहा हूं। मेरा मकसद है बजट पे आपको एक रिव्यू दे देना ताकि डेटा आपके पास चला जाए, उससे आप एग्जाम में आपके काम में आ जाए, ठीक है। तो ये अनुदान भी आपको यहाँ पर आंकड़ा दे दिया गया है। राजस्व व्यय की चर्चा करेंगे, खर्चा की चर्चा करेंगे, ये आपको बता दिया गया। अब ध्यान दीजिए, ये कहा गया कि कुल राजस्व प्राप्ति, यहाँ पर कुल राजस्व प्राप्ति है और कुल राजस्व व्यय है। तो इसके बाद यहाँ पर देखिएगा कि क्या ये राजस्व का बजट होगा, बचत हो जाएगा या घाटा होगा। कुल राजस्व प्राप्ति अगर देखेंगे तो यहाँ आपको दिखेगा कि दो लाख छब्बीस हजार सात सौ अंठानवे दशमलव चार जीरो करोड़ रुपया हुआ राजस्व प्राप्ति, आया पैसा इतना, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे राजस्व व्यय खर्चा जो हुआ वह दो लाख पच्चीस हजार छह सौ सतहत्तर करोड़ रुपया हुआ, ठीक है। तो इसमें और इसमें अगर देखेंगे तो बच कितना गया, तो यहाँ पर दिखेगा आपको एक हजार एक सौ इक्कीस दशमलव चार जीरो जो है वह राजस्व बजट है, और इसको निगेटिव से दिखाया गया है, माइनस से, इसीलिए यहाँ पर सिंबल लगा है, उसको घाटा में मान के नहीं चलना है ना, यहाँ पर सिंबल ही ऑलरेडी बचत का दिया हुआ है, इसीलिए ये मामला आपको ये देना है कि यहाँ पर ये आंकड़ा दोनों को देख करके, ठीक है। पूंजीगत प्राप्ति की अगर बात करेंगे तो पूंजीगत प्राप्ति में देखेंगे तो ये आंकड़ा यहाँ दिखेगा, पूंजीगत व्यय भी आपको दिखेगा, पूंजीगत व्यय कई मामले में अच्छा भी होता है। कुल प्राप्ति आपको यहाँ से टोटल आंकड़ा दिख जाएगा, कुल व्यय भी आपको बता दिया गया है, और राजकोषीय घाटा कितना होगा यह आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। राजकोषीय घाटा की चर्चा यहाँ पर आपको कर दिया गया है कि यह उनतीस हजार दशमलव चार तीन करोड़ रुपया जो है वह होने वाला है, ठीक है, ये राज्य सरकार का, ठीक है। तो यह आपको इतना डेटा यहाँ पर ध्यान रखना पड़ेगा। राजकोषीय घाटा यानी कि राजकोष मतलब भाई राज मतलब राजा का, कोष मतलब क्या, खजाना, और राजा के खजाना यानी कि जो राज्य सरकार का बजट है उसमें जब घाटा लग गया है ना, जितना पैसा कमाए उससे ज्यादा खर्च कर दिए, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, तो क्या हो जाएगा, राजकोषीय घाटा हो गया। तो राजकोषीय घाटा को नियंत्रित रखना बेहद जरूरी है। इसके लिए केंद्र सरकार देखेंगे वह भी अपने स्तर पर कानून बनाती है, राज्य सरकार भी अपने स्तर पर कानून बनाती है अपने बजट को सही करने के लिए, अपने राजकोषीय घाटा को कम करने के लिए।
तो इसके लिए जो कानून यहाँ पर है, बिहार राजकोषीय उत्तरदायित्व एवं बजट प्रबंधन अधिनियम, है ना, इसमें कुछ लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। बहुत डिटेल्स में आपको नहीं जाना है, गूगल करके एक दो पॉइंट देख लीजिएगा, काम चल जाएगा। वर्ष 2024-25 में राजकोषीय घाटा सकल राज्य घरेलू उत्पादन का तीन प्रतिशत तक सीमित रखने का लक्ष्य रखा गया है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें आपसे टारगेट पूछा जाएगा कि 2024-25 में ये जो फिस्कल डिफिसिट होने वाला है वह जो जो राज्य का अपना जीडीपी है उसका तीन प्रतिशत तक सीमित रखने का टारगेट रखा है बिहार सरकार ने, ये इंपॉर्टेंट है। वित्तीय वर्ष 2024-25 का देखेंगे, सकल राज्य घरेलू उत्पाद जो है यहाँ पर आपको स्पष्ट तौर पर बता दिया गया है कि नौ लाख छिहत्तर हजार पांच सौ चौदह करोड़ रुपया अनुमानित है, ठीक है। और वित्तीय वर्ष 2024-25 में ये जो राजकोषीय घाटा है ये उनतीस हजार यहाँ पर पंचानवे दशमलव चार दो करोड़ रुपया अनुमानित है। तो बताइए यहाँ पर ये कितने प्रतिशत हुआ, तो राज्य सकल घरेलू उत्पाद का कितना हो गया, दो दशमलव नौ आठ प्रतिशत है। तीन प्रतिशत तक सीमित रखने का टारगेट है, ठीक है। मामला समझ में आ रहा है? यही चीजें जो है यहाँ इस डेटा में भी दिख रहा है आपको। मामला समझ में आ रहा है ना कि ये डेटा जो मैंने आपको बताया था उनतीस हजार पंचानवे दशमलव चार दो करोड़, उनतीस हजार पंचानवे दशमलव चार तीन करोड़, वही डेटा यहाँ पर है, राजकोषीय घाटा का वही चीजें यहाँ पर मैंने विस्तार से आपको बता दिया है। तो ये सारे डेटा जो है ना वह आपके लिए ज्यादा जरूरी है, उस डेटा का ज्यादा ख्याल रखिएगा, वहीं से प्रश्न आएगा। इस पे बहुत विस्तार से राज्य स्तरीय आयोग में नहीं पूछा जा सकता है, जहां आपको बहुत कॉन्सेप्ट दिमाग लगाने की आवश्यकता है। आपको याद रहेगा, आप उसका जवाब दे ले जाएंगे। तो कुल मिलाकर के आज मेरा ये साठवां लेक्चर है। इस साठ लेक्चर के तहत मैंने आपको ज्योग्राफी भी बिहार का पढ़ा दिया पूरा, उसके बाद हिस्ट्री पढ़ाया, आर्ट एंड कल्चर पढ़ाया, पॉलिटी पढ़ा दिया, और अब जो है पूरा इकोनॉमी भी खत्म। तो सारे बिहार स्पेशल के, देखिए बिहार स्पेशल से प्रारंभिक परीक्षा में तीस क्वेश्चन पूछा जाता है, तो अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तीस क्वेश्चन बहुत ज्यादा होता है सिलेक्शन के लिए। और करंट अफेयर्स वाला प्रोग्राम बता जो कर रहा हूँ, सौ एपिसोड उसमें भी पढ़ा दिया है, उसमें करंट अफेयर्स जो है उससे भी तीस क्वेश्चन आता है, तो साठ क्वेश्चन तो यही मैंने कवर करा दिया आपको। बाकी स्टेटिक भी बहुत इसमें आ गए है ना, पीआईक्यू भी बहुत करा दिया मैंने। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि बिहार के तमाम टॉपिक आपके क्लियर हो चुके हैं। ये ना सिर्फ प्रीलिम्स में, मेंस में भी काम आएगा। चूंकि पढ़ाया जो गया है इस हिसाब से मैंने पढ़ाया है कि प्रीलिम्स और मेंस दोनों जगह काम आए, तो मेंस में आपको ध्यान रखना है। ये मेंस के लिहाज से भी जब आप प्रारंभिक परीक्षा हो जाए उसके बाद भी इसका अध्ययन कर सकते हैं, अध्ययन कीजिएगा अच्छे से, वहां भी काम आएगा। तो आप लोगों ने इस कार्यक्रम को बहुत प्यार दिया, अपना बिहार के कार्यक्रम को, बिहार स्पेशल के इस प्रोग्राम को, और खूब सराहा आपने, काफ़ी लगे रहे आप लोग। और हमने भी आपसे कहा था एक एक सब्जेक्ट आखिरी दिन तक हम पढ़ा देंगे।
और अब यहाँ पर ख़त्म हो गया है आपका एग्जाम, आप तेरह दिसंबर को है, तो जाइए अब एग्जाम दीजिए। ध्यान रखिए आपने जितनी पढ़ाई की है, आपने जितना मेहनत किया है वो बहुत है, अपने ऊपर भरोसा कीजिए। और अब जो वो डी डे होता है ना, वह एग्जाम का दिन, वह आपका होने वाला है तेरह दिसंबर। तो इस बार वैकेंसी बहुत अच्छा है, नंबर ऑफ सीट्स बहुत हैं, तो वहाँ जाइए। ध्यान रखना है कि बारह बजे से एग्जाम है, लेकिन आयोग ने स्पष्ट तौर पर बता दिया है कि ग्यारह बजे के बाद एंट्री नहीं होगी, तो आप ध्यान रख के चलिए कि एग्जाम ग्यारह बजे से ही है, तो सेंटर पे दस बजे ही पहुंच जाना है। और यातायात की असुविधा हो सकता है सवेरे, तो बारह तारीख को ही अपने सेंटर पे पहुंच जाइएगा, जहां भी हो। सवेरे सीधा फ्रेश होना है और एग्जाम हॉल में जाना है, गाड़ी घोड़ा के चक्कर में नहीं रहना है, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। और एग्जाम हॉल में भी आयोग इस बार थोड़ी सी सख्ती रख सकती है, तो पूरा कोऑपरेट कीजिएगा, खूब मन लगा करके ध्यान से बहुत जो है शालीनता से परीक्षा दीजिए और आप निश्चित सफल होंगे। ठीक है, तो ढेर सारी शुभकामनाओं के साथ मुझे दीजिए विदा, फिर मुलाकात होगी किसी अगले प्रोग्राम में। अपना बेहद ख्याल रखिए, बहुत बहुत शुभकामनाओं के साथ बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much.